दोस्तों आज मैं आपको बताओंगा कि वाटस केसे स्टीकर बनाते हैं जो वाटसीज़ाइब करते हैं उसको आप अपने फोटोस का कैसे मैं सकते हैं देखिज से की यह देखिए मैंने अइसे सीज़ाने कि या ँवबात है तो आपकेसे का ऑन्ला करके अपने फ्रेंट्स को भेजेंगे भेज सकते हैं और काफी फणी है बहुत मज़ेदार है अच्छा भी रखता है तो आएए मैं आपको बताता हूं लेकिन उससे पहले मैं आपको बनाओ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो रेड़ सब् कोई भी अगर वीडियो आता है तो सबसे पहले उसको आप देख सके उसका नोटिफिकेशन आपको बेख सकें तो आई यह सुरू करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले में आपको बताऊंगा कि हमने दो अप्लिकेशन की जगवर पढ़ती है पहला अप्लिकेशन है कर लीजिए उसके बाद दूसर अप्लिकेशन जो आपको चाहिए वह बैक्ग्राउंड एजर देखिए बैक्ग्राउंड एजर करके एक अप्लिकेशन है इसको भी आप डाउनलोड कर लीजिए और आपको अगर इस्टिकर क्रियेट करना है तो उसके लिए सबसे पहले लीजर आप जो है उसको अपन करिए और जैसे उपन हो जाएगा यहां पर देखिए यह बीच में एक आप्शन है लोड़ और फोटो तो इस इस आप्शन को इस पट्टम को आप टाच करिए अब आपको क्यों अपना फोटो पिक करना है यह गैलरी में हमें पहुंचा जाए और यह गैल्जी को चूश करेंगे जिससे कि हमारी गैल्जी योपन हो जाएगी और देखिए मैं फोटो लेता हूं यह एक मैने पनी फोटो ली और इसे मैंने सेलेक्ट किया देखिए फोटो आगी फोला सब्सक्राइब क्रॉप कर लिए है और यहां उपार डॉन पर हम टच करेंगे और यह आ गया अब हमें क्या करना है कि यहां पर नीचे तीन देखिए नीचे तीन नीचे कई option दिए होएं जिसमें उधुरेक्ट में आतो हैं मैजिक है मैनौल है तो आप मैजिक पर टच करिए और उसके बाद हम जिस जो पार्ट हमें इतने कि जो बैक्ग्राउंड हो वो कि क्लियर हो जाए हमारी हमारा जो इमेज है इसको छोड़कर और ये बैक्ग्राउंड देखिए ये ऐसे करके अटा लो कि अटा चला जा रहा है कि काफी अच्छे से काफी बारिकी से इसको लियर करने में कि मैजिक पे करने का फायदा ये है कि ये खुद ही उसका लेता है कि कौन सा हिस्सा इसको हटाना है अब देखिए ये बैग्ग्राउंड इस तरीके से हो गया अब चाहिए तो मैंने भी कर सकते इसके बदा हम यहाँ डंपर कर लेंगे उपर दंपर करने के बार देखिए करते हैं और मैंने नहीं लिखते हैं थोड़ाइस के पॉइंट को बहा देते हैं उसके बादी यहां को यह हिस्सा था कुछ जगहों पर देखिए डंकल लिया मैंने से अधिया आगया फुटोरी इसको स्मूठ कर लिखते हूँ है फिर उसके बाद देखिए यह डंकल लिया फोटो कुछ हमारी ऐसे आगी उसके बाद सेप इसको बाद हम यहां पर बीजी कलर में वाइड देंगे और थोड़ा सा इसको दो तीन चार नमबर पर कर लेंगे जिसे की तोड़ा समूठ हो जाए और सेप कर लेंगे से फोटो हम उसके बाद हम यहां पर फिनिश करने के बाद यहां पर हम बैक आएंगे और परसनलिस्ती करने कर जोई है इसको जैसे ही उपन करते हैं तो आप इसको एड़ प्लिक करेंगे वैसे ही यह है और जयका है क्याहिक तो एक बादтов की कम से कम यहां पर तीन फोटो यहां पर शो हने चाहिए एक ही जगे पर तभी यह Εड करेगा तो यह फूलडर मैंने पहले से आड का रखा है तो आप गोड़ बाटन पे क्लिक करना है जैसे ही आप अट बटन पर क्लिक करेंगे ये एड हो जाएगा और उसके बाद हम क्या करेंगे की यह देखिए यहां पे जो एक निमो जीस का सिम्बन ताउट तच्किया और यह लिब लास्ट में स्टीकर पे तो यह जो स्टार वाला और अप्शन ने यहां पर टाच करिए और उसके बद में स्टार पे यह देखिए फोटो पर बनाऊगा है यह दिखिए मेरी फोटोस पौन में लिए और जएसे ही मैं स्कुर तसे छोगा यह देखे अधिये करेटे किया तो बहुती फ़णी आफिम ताधनी से लिग एक तो आपसे को सेंड करी 실यी क्रीट है तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना लिएगा जिससे कि आपको और भी अच्छे वीडियो सुन सके और हमें कमेंट करके बताएगा कि आपने जो वीडियो या स्टीकर जो बनाए हैं वो आपको ऐसे लगे तो अभी के धन्यवाद अगले वीडियो में फिर मिलते हैं